Hello everyone, welcome to Quantsapp. स्वागत है आपका Quantsapp में। मैं धर्मेंद्र राजभर आपके लिए एक नया सेशन लाया हूँ। आज हम बात करने वाले हैं situation of new trader in option trading, ठीक है, कि Option Trading में जो न्यू ट्रेडर्स होते हैं उनकी सिचुएशन फिलहाल क्या होती है, ठीक है। और हम ये भी बात करेंगे कि वो सिचुएशन अगर वो ख़राब है तो उसको हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, और क्या-क्या चीज़ों को उनको मानना चाहिए, क्या-क्या चीज़ों को नहीं मानना चाहिए, हम उस बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो जितने भी न्यू ट्रेडर्स हैं ये सेशन उनके लिए, सो आप अपने आप को अलाइन कर सकते हो कि ये सारी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं, ठीक है। और हम आगे बात करेंगे कि अगर ये चीज़ें ख़राब हैं तो इसको हम कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि सिचुएशन ऑफ New Trader, ठीक है, सिचुएशन ऑफ New Trader. तो देखिए, पहला जब भी New Trader जो भी आते हैं मार्केट में एंटर करते हैं, ठीक है, वो मार्केट के बारे में उन कहाँ से सुनते हैं, ठीक है, दो जगह से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि पहला तो उनके जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं, ठीक है, अभी इसमें फैमिली फ्रेंड्स सब आते हैं, ठीक है, फैमिली फ्रेंड्स, ठीक है, और बाकी जो प्रोफेशनल्स हो गए वो सारे इसमें आते हैं, ठीक है। दूसरा जो आप देखोगे जो मीडिया होती है, एडवर्टीजमेंट जो होता है, ठीक है, एडवर्टीजमेंट, ठीक है, मीडिया, देन आपका आ गया सोशल नेटवर्क, ओके। सो यहाँ से फ्रेंड्स या फैमिली कोई अगर कर रहा होगा या किसी ने किया होगा कहीं पर, या फिर आप देखिए कि उनको भी कहीं से मालूम पड़ेगा, तो वो कब, कभी ना कभी आपसे डिस्कस करते हैं कि आपने शेयर मार्केट के बारे में सुना है, आपने Option Trading के बारे में सुना है, वो फलाने के लड़के ने इतना सारा पैसा लगाया था और उतना बहुत सारा उनको पैसा मिला, ठीक है, वो Trading करते हैं, वो रोज़ इतना पैसा कमाते हैं, वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, उन्होंने पहले पैसा लगाया था, आज इतना हो गया है, ऐसा ऐसा करके उन्होंने Trading स्टार्ट की है, ठीक है। तो ये कॉन्टैक्ट से आपको मिलते हैं, फ्रेंड्स फैमिली से करते हैं, या फिर किसी को आपने करते हुए देखा है तो आप सोचते हैं कि हम भी यहाँ पर स्टार्ट करें, ठीक है। तो यहाँ पर जब मैं कॉन्टैक्ट्स की बात कर रहा हूँ तो सभी कॉन्टैक्ट जो आपसे पर्सनल टच में है, ठीक है। अभी जब एडवर्टीजमेंट की बात हो रही है तो यहाँ पर मीडिया, सोशल नेटवर्क सब आते हैं, ठीक है। मीडिया यानी एडवर्टीजमेंट आपने देखा होगा, चाहे आपने, अ, मेट्रो ट्रेन में देखा होगा या फिर आपने, अ, कोई गेम आप खेल रहे हैं, ठीक है, या यूट्यूब आप चलाते हैं तो यूट्यूब में कोई भी वीडियो आप देख रहे हैं, चाहे वो मूवीज़ देख रहे हैं, सॉन्ग का वीडियो देख रहे हैं, तो उसमें कोई ना कोई देखोगे कि, अ, जो कोर्स बेचते हैं उनका वीडियो वहाँ पर आता रहता है कि आप टेक्निकल एनालिसिस सीख लीजिए, आप Option Trading स्टार्ट कीजिए, आप यहाँ पे बाइंग सेल स्टार्ट कर सकते हो, ऐसा ऐसा करके उनको वहाँ पर, आ, उनको एडवर्टीजमेंट दिखता है, ठीक है। फिर टेलीग्राम चैनल आता है, टेलीग्राम चैनल पे तो बहुत सारे आते हैं, हम आपको रोज़ कॉल देंगे, हम आपको ऐसा करेंगे, हम आपको वैसा बताएंगे, आप यहाँ पर पैसा लगा दीजिए, आपको पैसा मिलेगा, रोज़ मैं आपको 5%, रोज़ मैं आपको 10% निकाल के दूंगा, ऐसा ऐसा आते हैं। फिर उनको कॉल आएगा, ठीक है। कॉल आप देख सकते हो कि कहीं ना कहीं से आता रहता है कि कॉल कि सर हम आपको trading करा सकते हैं, आप पचास हज़ार लेकर आइए, आप एक लाख लेकर आइए, हम आपको trading कराएंगे, ठीक है, हम आपको इतना पैसा रोज निकाल के देंगे। प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं। फेसबुक पे आपने देखा होगा, ठीक है, फेसबुक पे आपने देखा होगा कि उन्होंने वन करोड़, ठीक है, या फिर लैक्स में भी रहता है कि फोर्टी लैक्स, फिफ्टी लैक्स, ऐसा प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट, ठीक है, वो भी लाइव प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट वो फेसबुक पे पोस्ट करते हैं और देखते हैं कि वहां पर इतना सारा प्रॉफिट हो रहा है, तो इमीडिएटली उसके ऊपर आप देखोगे साइन अप करते हैं, ठीक है। फिर वो it leads to another page, वहां पर किसी और पेज पर जाते हैं, चाहे वो टेलीग्राम हो व्हाट्सअप हो, कि हमारा चैनल ज्वाइन करिए, हम ये trading कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों से उनको trading के बारे में मालूम पड़ता है। अभी इतनी सारी चीज़ें उनको पता चल जाती है, अभी सोचते हैं कि मुझे trading स्टार्ट कैसे करें, ठीक है। तो यहाँ पर उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि उनको स्टार्ट कैसे करना है, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि वो कॉन्टैक्ट से अगर स्टार्ट करते हैं तो वो क्या करेंगे, वो फ्रेंड्स फैमिली किसी न किसी को बोलेंगे। जैसे फ्रेंड अगर कर रहा है, आप एक काम कीजिए, मेरा पैसा ले लीजिए प्लीज़, आप दोस्त हैं, मेरा पैसा लेके आप trading स्टार्ट कर दीजिए, मैं आपको बीस हज़ार देता हूँ, मैं आपको पचास देता हूँ। मिनिमम अमाउंट से स्टार्ट करते हैं। वो सोचते हैं कि मैं इतने पैसे लगाऊंगा, क्योंकि डायरेक्टली वो ऑप्शन में जाते हैं। वो ये नहीं सोचते, वो इक्विटी फ्यूचर उसका महत्व नहीं समझते कि अंडरलाइंग जो एसेट होता है उनकी कुछ कुछ strategies होती है जिनको फॉलो करना पड़ता है, वो उसका महत्व बिल्कुल नहीं समझते हैं। वो डायरेक्टली Option Trading में एंटर करते हैं, ठीक है, बगैर उसको सोचे समझे। तो वो क्या करेंगे, फ्रेंड्स फैमिली या फिर किसी जो भी कोई प्रोफेशनल फ्रेंड हो, ठीक है, वर्क प्लेस पे, या फिर उन्होंने किसी अपने टीचर से कहीं से भी उन्होंने सुना हो, सुना हो, तो उनको वो पैसा देते हैं, फिर बोलते हैं कि आप trading करिए, नहीं तो आप मुझे टिप्स बताइए, ठीक है। तो स्टार्ट वहां से करते हैं, ठीक है। या फिर ये जो एडवर्टीजमेंट आया है वो यहाँ से वो करना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ से वो करना चाहते हैं, ऐसा कुछ यहाँ पर शुरू होता है। अभी यहाँ पर ये तो हो गया कि यहाँ यहाँ से कहीं ना कहीं से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अभी चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि वो उनका जो भी स्टार्ट होता है वो होता कैसे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे वो Option Trading में आते हैं, ठीक है, Option Trading में आते हैं, ज़्यादातर देखो वो टिप्स पे, सबसे पहला वो टिप्स पे ही एंटर करते हैं, ठीक है, टिप्स पे ही एंटर करते हैं। तो उनको टेलीग्राम, ठीक है, टिप्स आपको कहाँ पर ज़्यादातर मिलेंगे, टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल, ठीक है। मुझे भी रोज़ आते रहते हैं, कोई ना कोई मैसेज करता रहता है, सर हम आपको ये टिप्स देंगे, सर हम आपको ये व्हाट्सअप दे, व्हाट्सअप पे हम आपको रोज़ बताएंगे, लेवल्स बताएंगे, आप ये लेवल्स पे बाय कीजिए, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, ये जो, जो भी New Traders हैं वो इस टिप्स के भरोसे, जैसे मान लीजिए बैंक निफ्टी है, वो बोलेंगे बैंक निफ्टी फिफ्टी थ्री थाउजेंड चल रहा है, एक काम कीजिए फिफ्टी वन थाउजेंड का, फिफ्टी थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाय कर लीजिए, ये अच्छा खासा इसमें आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है।
तो वो क्या करेंगे, वहाँ पर बाय करना शुरू करते हैं। अभी ये यहाँ पर क्या बोलेंगे कि सर आपके पास कैपिटल कितना, सबसे पहला सवाल यहाँ पर टिप्स प्रोवाइडर का यही आता है कि आपके पास कैपिटल कितना है, आपके पचास हज़ार है, ठीक है सर पचास हज़ार है ना, आप एक काम कीजिए कम से कम आप इस, इसके अंदर आ, दस लाख तो बाय करिए, ठीक है। सो दस लाख बाय करना मतलब सीधा अगर आप तीन सौ का स्क्रिप्ट बाय करते हो पैंतालीस हज़ार रुपये आपका लग जाएगा, तो इन्वेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अभी उसमें दस पॉइंट भी गया तो डेढ़ हज़ार दो हज़ार ऐसा करके प्रॉफिट होता है, तो थोड़ा सा ऊपर गया तो उनको अच्छा खासा प्रॉफिट दिखता है, ठीक है। अभी यहाँ पर उनको पहले दिख गया ग्रीन, ठीक है, अभी ये रोज वैसे करेंगे, ठीक है, लेकिन मार्केट आप देखो कि बहुत डायनामिक होता है, थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है तो यहाँ पर उनको लॉस होना शुरू होता है, ठीक है। तो टिप्स पे आप देखोगे लॉस प्रॉफिट दोनों बना रहता है, ज़्यादातर लॉस आपका बनता है, ठीक है, क्योंकि वो जो टेक्निकल एनालिसिस, वो जो भी सेटअप वो यूज़ कर रहे हैं उसके बारे में आपको कोई भी आइडिया नहीं है, वो किस बेसिस पे कर रहे हैं, ठीक है। मैंने बहुतों को देखा है जो टिप्स पे काम करते हैं, बहुत जगह उन लोग लॉसेस रहते हैं, बहुत ही कम जगह है जहाँ पर टिप्स वो लोग प्रॉफिटेबल रहते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि टिप्स वो लोग प्रॉफिटेबल नहीं रहते, बहुत सारे सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर्स हैं जो टिप्स प्रोवाइड करते हैं जिनके ऊपर जिन जिन पर वो प्रॉफिटेबल हैं, लेकिन बहुत जगह आप देखोगे प्रॉफिटेबल नहीं रहते हैं, क्योंकि टिप्स का एक बहुत बड़ा मैं कहूँगा ड्रॉबैक है कि पहली बात आपको strategy नहीं पता है, दूसरी बात टाइम लैप्स, जब वो कॉल जनरेट भी होता है तो टाइम लैप्स हो जाता है कि ये टाइम पे जनरेट होता है, आपको ये टाइम पे बाय करना था, ये टाइम पे बाय करना था, ऐसा ऐसा उनका किस्सा बनता है, ठीक है। तो ज़्यादातर ये टिप्स पे होता है। अभी इसके बाद क्या होगा, जब यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉसेस है वो कर लेंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर लॉसेस कर लेंगे, तो वो क्या करेंगे, खुद की strategy बनाना शुरू करेंगे। अभी strategy के लिए वो क्या करेंगे, यूट्यूब पर आएंगे, ठीक है, यूट्यूब पे आएंगे। यूट्यूब पे बहुत सारा आप देखोगे, बहुत सारा वीडियोस है जिसपे strategies आपको बताई जाती है, ठीक है। आपको strategies मिल जाएगी, लेकिन आपका जो psychology है, जो माइंडसेट है, ठीक है, वो कोई नहीं बताएगा। साइकोलॉजिकल बैलेंस आपको करना बहुत ज़रूरी है, माइंडसेट मेंटेन करना जरूरी है, कैपिटल मैनेजमेंट जरूरी है, ये आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है। strategy आपको हर कोई बताएगा कि यूट्यूब पे आप जाइए, आपको strategy आपको मिल जाएगी, ये strategy में आप ये ये टेक्निकल इंडिकेटर्स यूज़ कीजिए, आपको मिल जाएगा। Technical indicators are not bad, technical indicators बहुत अच्छे हैं, वो आपको एक सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, किसी भी मूव को कैप्चर करने में सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसको यूज़ करने का तरीका होता है, उसको वॉच करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो New Traders होते हैं विदाउट बैक टेस्टिंग एंटर करते हैं, विदाउट बैक टेस्टिंग एंटर कर, एंटर करते हैं, जो कि सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। उनको किसी भी पर्टिकुलर strategy का बैक टेस्ट करना जरूरी है कि मुझे इतना इसमें रिटर्न मिल जाता है तो मैं इसके हिसाब से ये strategy में एंटर करूंगा, इतना कैपिटल लगाऊंगा, ये सारी चीज़ें planning होती है। यहाँ पर ये बैक टेस्टिंग नहीं करते, प्लान तो इनका बिल्कुल नहीं होता है, planning इनका बिल्कुल नहीं होता है। जितने भी New Traders होते हैं planning है ही नहीं इनका। आप देखोगे मैक्सिमम लोगों का planning नहीं होता है कि मुझे कितना कैपिटल करना चाहिए, कितना आरओआई देखना चाहिए, मेरा स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए, मुझे दिन में कितना ट्रेड लेना चाहिए, मेरा मुझे कितना प्रॉफिट में खुश रहना चाहिए, ये भी उनके पास नहीं होता है, ये भी माइंडसेट नहीं होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो लोग फॉलो नहीं करते, विदाउट बैक टेस्टिंग एंटर करते हैं। फिर दोबारा टिप्स प्रोवाइडर पे जाएंगे, टेलीग्राम पे जाएंगे, इससे अच्छा तो वही था, हमें इसमें नहीं करना है, हम, अ, जॉब करते हैं, हम ये करते हैं, अलग-अलग रीज़न वो लोग बताएंगे और वहाँ पर वो वापस से क्या करेंगे, टिप्स प्रोवाइडर पे जाएंगे। अभी कुछ टिप्स प्रोवाइडर ऐसे भी होते हैं जो बोलते हैं कि हमको एक स्पेसिफिक जगह से टिप्स मिलता है कि मार्केट आज इस डायरेक्शन में ही जाएगा, ठीक है, तो आप ह्यूज क्वांटिटी बाय करके रख लीजिए। वो क्या करेंगे, वो ओटीएम लेवल पे बाय करवाएंगे, ठीक है, और बोलेंगे कि प्रॉफिट होगा तो मुझे उसका बीस परसेंट तीस परसेंट मुझे चाहिए, ठीक है। लॉस हुआ तो उसमें से शेयर नहीं करेंगे, लेकिन प्रॉफिट हुआ तो जरूर शेयर करेंगे। ऐसा हर एक New Trader के साथ होता है। आप देखिए टेलीग्राम पे वेरियस चैनल्स हैं जहां पर बोलेंगे सिक्सटी फोर्टी का प्रॉफिट शेयरिंग है, सेवेंटी थर्टी का, कहीं कहीं पर फिफ्टी फिफ्टी का बोलेंगे, आपको पूरा उसमें बताया जाएगा, जो कि बहुत बड़ा ट्रैप होता है। क्योंकि आप खुद समझिए कि आप जो प्रॉफिट बना रहे हो, आप अगर थर्टी फोर्टी परसेंट दे रहे हो, मतलब दस हज़ार में से आप चार हज़ार उसको दे रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट टाइम आपको लॉस हुआ, ठीक है, एक बार आपको दस हज़ार प्रॉफिट हुआ, एक बार आपको तीन हज़ार पाँच हज़ार लॉस हुआ, एक और बार आपको लॉस हो गया, तो आपका जो प्रॉफिट बनाया था वो तो गया, राइट। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि आउट ऑफ टेन थाउजेंड, मैं सिर्फ एक सिंपल ट्रेड की बात कर रहा हूँ, normal trade, out of ten thousand आपने उसको थ्री फोर थाउजेंड दे दिया, ठीक है, थर्टी फोर्टी परसेंट। उसके बाद आप देखिए आपके पास कितना बचा, आपके पास सिक्स से सेवन थाउजेंड बचा। नेक्स्ट टाइम कोई कहीं पर ट्रेड हुआ, वहां पर लॉस हुआ, फोर थाउजेंड का लॉस हुआ, कहीं पर लॉस हुआ, थ्री के का लॉस हुआ, फिर एक जगह फाइव के का लॉस हुआ, आपका प्रॉफिट वाइप आउट हो गया। उनको कुछ नहीं हुआ है, ये बहुत बड़ा स्कैम है, उनको कुछ नहीं हुआ है, उन्होंने जो थर्टी फोर्टी परसेंट लिया उसमें वो प्रॉफिटेबल है, पैसा आपका गया। और यहाँ पर वो क्या करेंगे, फुल कैपिटल यूज करने को बोलेंगे, ठीक है। तो इस चीज से बचिए, फुल कैपिटल इतना परसेंट रिटर्न, इस चीज से बचिए, ये चीज आपको बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। तो New Traders के सामने ये सारी सिचुएशन है। कॉन्टैक्ट्स जितने फ्रेंड्स फैमिलीज उनसे सुनते हैं, बगैर सोचे समझे एंटर करते हैं, टिप्स पे काम करते हैं, इनिशियल डेज में लॉस करते हैं, काफ़ी ज़्यादा लॉस, उनको बैक टेस्टिंग के बारे में कुछ नहीं पता होता है, planning कुछ नहीं करते हैं, बोले मैं पचास हज़ार लाऊंगा, फिर से पचास हज़ार लाऊंगा, फिर से पचास हज़ार लाऊंगा, ऐसे कर करके पचास हज़ार पचास हज़ार करके पाँच लाख का उनका डेट हो जाता है, ठीक है, कर्जा हो जाता है। फिर वो सोचते हैं कि मैं कैसे चुकाऊंगा, सैलरी से चुकाऊंगा। तो ये इस ये काम बिल्कुल मत करिए। जितने भी New Trader हैं, आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज don't do this, ठीक है।
Trading is a business, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप देखिए, सीखिए, ठीक है। जैसे Quantsapp एप्लीकेशन है, ठीक है, यहाँ पर Quantsapp एप्लीकेशन एक इंडिया का लार्जेस्ट एनालिटिकल टूल है, जहाँ पर आपको वेरियस डेटा, वेरियस थ्योरीज आपको एनालाइज करके बताया जाता है कि किस तरीके से इस डेटा को यूटिलाइज करके आपको एक, आ, एक आइडिया दिया जाता है कि मार्केट किस डायरेक्शन में रह सकता है, एक आइडिया दिया जा सक-, दिया जा सकता है कि आने वाले टाइम पे किस तरीके से ये पर्टिकुलर स्टॉक परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं Quantsapp एप्लीकेशन की बात करता हूँ, Quantsapp एप्लीकेशन देखो फ्रंट पेज पर ही आपको सिनॉप्सिस दिया जाता है कि आज हाई ब्रेक, हाई पे कौन चला, लो पे कौन चल रहा है। यहाँ पर डेली हाई लो आपको बताया जाता है, ऑप्शन चेन बताया जाता है। ऑप्शन चेन से आपको ये आइडिया हो जाएगा कि लेवल्स कहाँ पर है, कहाँ पे ज़्यादा राइटर्स ने पोजीशन बनाया है। नीचे देखिए ये ओपन इंटरेस्ट है, ये लेवल्स आपको मालूम पड़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये इंट्राडे मूवर्स हैं कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक में ओआई बिल्टअप रिसेंटली बढ़ा है, वन मिनट या टू मिनट के टाइम फ्रेम में या पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में, तो एक छोटा सा मूव कैप्चर करते हैं, स्कैल्पिंग लोग कर सकते हैं। तो अगर आपको इंट्राडे ट्रेड करना है, स्विंग trading करनी है, हमारे पास वेरियस टूल्स है। डेटा आइडेंटिफाई करने के लिए पूरा फ्यूचर का डेटा है, ऑप्शन का डेटा है, आपको इंट्राडे के लिए पूरा डेटा यहाँ पर मिलेगा। आपको intraday as well as swing trading के लिए पूरा डेटा यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखो कि न्यूज़ आपको मिलेगा, एनालाइज में जाएंगे आपको चार्ट, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी, ठीक है, प्राइस परसेंटेज, वॉल्यूम के ऊपर कैसे strategy बनाई सकते हो, वॉल्यूम के ऊपर पूरी strategy है। इंप्लाइड वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी के ऊपर आपको है, ये चार्ट देख सकते हो, मल्टी स्ट्राइक ओआई देख सकते हो, ठीक है। स्कैन में आप जाओगे, जो मैंने आपसे कहा कि बगैर बैक टेस्टिंग के करते हैं, यहाँ पर ट्रेड रिकैप में टेस्टिंग करिए, ठीक है। यहाँ पर बिल्टअप, अ, हिस्टोरिकल देख सकते हो, बैक टेस्टिंग कर सकते हो। trading में जाके ऑप्शन strategy बनाइए, ठीक है। ऑप्शन की अलग अलग strategies होती है, अलग अलग स्प्रेड्स होते हैं, वो वहाँ से बना सकते हो। क्वांट मॉडल में जो मैथमेटिकल बेस्ड, मैथमेटिकल कैलकुलेशन के बेस पे आपको यहाँ पर, अ, बताया जाता है कि किस स्टॉक में एक लंबा मूव आ सकने की संभावना है। तो आरपीजी है, बायलो है, स्कैल्पिंग है, राइटर्स है, फिर आप देख सकते हो वॉल ट्रेडर है, ट्रैप इंडिकेटर है। ये सारे टूल यूज करके आप एक अच्छी खासी strategy बना सकते हो खुद से, ठीक है। इन सब के बारे में मैंने और मेरे ज-, मेरे साथ जो अदर मेरे कलीग्स है ट्रेनर्स, उन्होंने एक ब्रीफ में आप देख सकते हो अलग-अलग सेटअप बनाया, आप वो सेटअप को फॉलो करके प्रॉफिटेबल रह सकते हो, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश, तमिल, मराठी सब लैंग्वेज में, तो आप उसमें देख सकते हो, ठीक है। तो आप एक trading जर्नी, जो New Traders हैं, आप एक, अ, अच्छे से स्टार्ट करना चाहते हो, अपनी जर्नी अच्छे से स्टार्ट करना चा-, चाहते हो, जहाँ पर आपको रिस्क भी पता चले, रिवॉर्ड भी पता चले, तो कॉन्सेप्ट से आप स्टार्ट कर सकते हो। अलग-अलग सेटअप देखिए, पेपर trading करिए, पेपर trading अगेन आप यहाँ से कर सकते हो ऑप्शन आर्किटेक्ट में, ठीक है। उसमें भी पूरा ब्रीफ वीडियो है किस तरीके से कर सकते हो। जब भी आपको सक्सेसफुल लगे कि ठीक है मैंने इसको लगातार किया है, अब मैं सक्सेसफुल रह सकता हूँ, मैं ये ट्रेडिंग सेटअप यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। सो आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा कि New Traders का करंट सिचुएशन क्या होता है और किस तरीके से उनको परेशानी होती है, और मैंने आपको ये भी बताया कि किस तरीके से आप इसको रेक्टिफाई कर सकते हो। सो आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा। और भी ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो जाने के लिए Quantsapp से जुड़े रहिए। मैं धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।